नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं Study Alert पे। तो आज हम Bstc 2022 के सिलेबस से रिलेटेड बात करने वाले हैं। आज के वीडियो में बात करेंगे कि Bstc 2022 के सिलेबस में कौन कौन से आपके सब्जेक्ट हैं, ठीक है। आज हम बात करेंगे कि आपका जो नया सिलेबस है वो किस प्रकार से Bstc 2022 में कौन से टॉपिक को जोड़ा गया और कौन से टॉपिक को हटाया गया। यानी आज के वीडियो में आपको जो एकदम पूरा फुल डिटेल के साथ सिलेबस बताने वाला हूँ। तो थोड़ा सा आपको पता है कि ये वीडियो लंबा होगा क्योंकि आपको पूरा सिलेबस बताऊँगा। और तो एक बात और बताता हूँ कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो वो चैनल को भी अत्यावश्यक सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको Bstc 2022 रिलेटेड जो भी न्यूज़ होगी, आपकी बेस्ट बुक, कट ऑफ और आपकी आपका रिजल्ट, एग्जाम डेट, यानी जो भी न्यूज़ होगी तो आपको Bstc से रिलेटेड सबसे पहले मिल जाएगी। तो आप Study Alert को सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर लीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका सब जो सिलेबस है वो किस प्रकार से रहेगा। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपके Bstc के पेपर में कुल चार सब्जेक्ट आएंगे, ठीक है। एक तो आएगा आपकी मानसिक योग्यता यानी आपकी रीजनिंग, ठीक है। उसके बाद राजस्थान की सामान्य जानकारी, जिसे हम जीके बोलते हैं, ठीक है। राजस्थान, एक बात और बता देता हूँ कि Bstc में सिर्फ राजस्थान का, केवल राजस्थान का जीके ही पूछा जाता है। आपको इंडिया जीके पढ़ने की बिल्कुल भी बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपकी शिक्षण अभिक्षमता यानी टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है। उसके बाद आपका ऑप्शन नंबर द है, उसमें आपको क्या होता है, अंग्रेजी के साठ क्वेश्चन आपको, सॉरी अंग्रेजी के बीस क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं और प्लस तीस क्वेश्चन है, या तो आपको संस्कृत के लेने होते हैं या फिर आपको हिंदी के, ठीक है। यानी बीस क्वेश्चन आपके अंग्रेजी के तो कंपलसरी हैं, ठीक है। उसके बाद प्लस तीस आप या तो हिंदी के ले सकते हो या आप संस्कृत के ले सकते हो, ठीक है। इस हिसाब से रहने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो आपकी रीजनिंग है वो कुल आएगी पचास क्वेश्चन आएंगे और कुल डेढ़ सौ नंबरों की आपकी रीजनिंग आने वाली है। उसके बाद जीके भी आपका इसी प्रकार से आएगा डेढ़ सौ नंबरों का। उसके बाद टीचिंग एप्टीट्यूड भी आपकी डेढ़ सौ नंबरों की और उसके बाद अंग्रेजी के आएगी आपकी साठ नंबरों की और आप हिंदी लेना चाहो तो आपकी हिंदी आएगी नब्बे नंबरों की, ठीक है, नब्बे नंबरों की, ठीक है। इस हिसाब से रहने वाला है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि कुल आपके क्वेश्चन आएंगे दो सौ, ठीक है, कुल दो सौ क्वेश्चन आएंगे। एक क्वेश्चन होता है आपका तीन नंबरों का, ठीक है। तो इस हिसाब से आपके कुल छह सौ नंबरों का आपका पेपर आएगा, ठीक है, कुल छह सौ नंबरों का पेपर आएगा। अब मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि जो मान लीजिए रीजनिंग सब्जेक्ट है उसमें क्या होगा कि आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उसमें से एक ऑप्शन सही होगा, उसमें आपको तीन नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। Bstc 2022 में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। अगर आपने गलत भी कर दिया तो आपका नंबर नहीं काटा जाएगा और आपके जो आपने रीजनिंग में सही कर दिया उसमें आपको तीन नंबर मिल जाएंगे। लेकिन जो शिक्षण अभिक्षमता है यानी टीचिंग एप्टीट्यूड में उसका जो खेल है वो थोड़ा सा अलग है। उसमें क्या होता है कि चार ऑप्शन है, ठीक है, चार ऑप्शन है ए बी सी डी, ठीक है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। तो जो पहला ऑप्शन है वो एकदम सौ परसेंट राइट है, ठीक है, और दूसरा है वो है फिफ्टी फिफ्टी यानी पचास परसेंट है, और जो तीसरा ऑप्शन है वो है एक परसेंट, और जो ऑप्शन नंबर डी है वो एकदम से जीरो परसेंट है यानी पूरा गलत है। तो आपने जो ऑप्शन नंबर ए किया एकदम सौ परसेंट आपने सही किया है तो उसमें आपको पूरे तीन नंबर मिल जाएंगे, और उसमें आपने अगर ऑप्शन नंबर बी यानी फिफ्टी परसेंट सही किया तो आपको दो नंबर मिल जाएंगे। अगर आपने सी यानी एक परसेंट राइट किया था अब आपको एक नंबर मिलेगा, और आपने एकदम बिल्कुल से गलत कर दिया था अब आपको जीरो नंबर मिलेंगे। यानी आपके तीन नंबर, तीन ऑप्शन में नंबर डिवाइड किए जाते हैं, तो इसमें आपके आराम से नंबर बन जाएंगे। एक और बात बता देता हूँ कि आपको शिक्षण अभिरुचि यानी टीचिंग एप्टीट्यूड में आपको एकदम पॉजिटिव सोचना है, ठीक है। सभी ऑप्शन में आपको पॉजिटिव सोचकर आंसर देने हैं, ठीक है। इस हिसाब से आपके कुल चार सब्जेक्ट आने वाले हैं, कुल छह सौ नंबरों का पेपर आएगा। अब थोड़ा सा हम सिलेबस को विस्तार से देख लेते हैं कि किस हिसाब से आपके क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा विस्तार से बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखिए, विस्तार से बताऊं तो सबसे पहला आपका हो गया मेंटल एबिलिटी यानी मानसिक योग्यता, रीजनिंग जिसे हम रीजनिंग बोलते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे आप देखिए कुल आपके पचास प्रश्न हो गए, अंक हो गए आपके डेढ़ सौ, ठीक है। यहाँ पे आपकी देखिए सबसे पहले है कि तार्किक योग्यता, उसके बाद है दो वस्तुओं की आंशिक समानता, समरूपता, ठीक है, विभेदीकरण और संबंधता और विश्लेषण और तार्किक चिंतन। इस हिसाब से आपके इन टॉपिक से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। आपके ये जो टॉपिक है, इन जो मेंटल एबिलिटी के जो टॉपिक है वो इस हिसाब से रहने वाली, इन टॉपिक से आपके जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जीके के बारे में। एक बात और फिर से बता देता हूं कि इंडिया जीके इस पेपर, ठीक है, Bstc के पेपर में इंडिया जीके नहीं पूछा जाता है, ठीक है। जो पीटीटी का पेपर होता है उसमें जीके इंडिया का जीके पूछा जाता है, लेकिन Bstc में नहीं पूछा जाता है। तब आपको इंडिया जीके पढ़ने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जो आपका जीके है उसमें क्या पूछा जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कि आपका पचास क्वेश्चन रहने वाले हैं डेढ़ सौ अंकों के, ये तो आप सभी को पता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप ऐतिहासिक पक्ष यानी आपको हिस्ट्री पूछी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको राजनीतिक पक्ष यानी पॉलिटिकल आपको पूछा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देखिए कि कला संस्कृति यानी आर्ट्स और कल्चर भी आपको राजस्थान जीके में पूछा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो भौगोलिक पक्ष यानी आपकी जियोग्राफी भी आपको पूछा जाएगा। उसके बाद आपको इकोनॉमिक्स भी पूछा जाएगा यानी आपको सामाजिक पक्ष, लोक जीवन यानी आपको राजस्थान जीके में राजस्थान की जो राजनीति है, राजस्थान का इतिहास और राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान का आर्थिक पक्ष, सामाजिक पक्ष, लोक जीवन यानी ये सभी आपको याद करना है, ठीक है। एक बात और बताता हूँ कि आपकी जो Bstc एग्जाम में जो करंट अफेयर है, ठीक है, उसके लगभग दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तब आपको क्या करना है, करंट अफेयर को थोड़ा सा कवर करना है। उसमें आपको क्या करना है कि जो खेल कूद से संबंधित प्रश्न है वो आपको थोड़ा सा पढ़ने की जरूरत है, ठीक है। एक बात और है कि आपको जो आप मैंने आपको पहले भी बता दिया कि इंडिया जीके नहीं पढ़ा जाएगा, पूछा जाएगा, ठीक है, आपको एग्जाम में, और आपकी इस हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे आपको देखिए राजस्थान जीके में इतिहास, राजनीति, कला संस्कृति, आर्थिक पक्ष और भूगोल से रिलेटेड आपको राजस्थान जीके में पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अगला टॉपिक हमारा टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है, शिक्षण अभिक्षमता, इसके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वही डेढ़ सौ नंबरों की होगी। उसमें आप देखिए कि शिक्षण, इसमें आपके टॉपिक रहेंगे शिक्षण अधिगम, नेतृत्व गुण, सृजनात्मक, यहाँ पे आप देखिए सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, सेपरेशन, कौशल, व्यावसायिक अभिवृत्ति, और यहाँ पे आप देखिए सामाजिक संवेदनशीलता, ठीक है। इस हिसाब से आपके इन टॉपिक से आपके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक बात और बता देता हूँ कि आपको शिक्षण अभिरुचि है यानी अभिक्षमता है, जिसे हम टीचिंग एप्टीट्यूड बोलते हैं इंग्लिश में, उसमें आपको थोड़ा सा पढ़ने की जरूरत नहीं है।
अगर आप बिना पढ़ के भी जाते हो तब आपको क्या करना है, एकदम पॉजिटिव सोचना है, ठीक है। अगर आप एकदम पॉजिटिव सोचते हो तो आपके डेढ़ सौ में आराम से सौ नंबर बन जाएंगे, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूं कि इसमें हर ऑप्शन में नंबर डिवाइड किए जाते हैं, यानी चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन में तो आपको नंबर दिए जाएंगे, ठीक है। अगला टॉपिक है हमारा लैंग्वेज, ठीक है। लैंग्वेज में मैंने आपको पहले भी बता दिया कि लैंग्वेज में आपको तीन में से दो को लेना है, ठीक है। तीन में से आपको दो को लेना है। उसमें आपकी जो इंग्लिश है वो है कंपल्सरी, ठीक है। इंग्लिश की बीस क्वेश्चन कंपल्सरी रहने वाले, और उसके बाद आपकी जो संस्कृत और हिंदी है उसमें आप चॉइस कर सकते हो, यानी आप या तो संस्कृत को चॉइस कर सकते हो या फिर आप हिंदी को चॉइस कर सकते हो। अगर आप संस्कृत को चॉइस करते हो तो अब आपकी इंग्लिश के साथ संस्कृत के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तीस। अगर आप हिंदी को चॉइस करते हो तब आपको इंग्लिश के साथ हिंदी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यानी जो मेन बात है वो यही है कि बीस क्वेश्चन जो इंग्लिश की है वो तो है कंपलसरी, ठीक है। और उसके बाद तीस क्वेश्चन आप किसी भी सब्जेक्ट के ले सकते हो, ठीक है, हिंदी या फिर संस्कृत के। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर आप इंग्लिश लेते हो, इंग्लिश तो आपकी आएगी वैसे भी, ठीक है। इंग्लिश के तो बीस क्वेश्चन आपके आएंगे, बीस परसेंट है साठ अंकों के, ठीक है। ये तो कंपलसरी। इसमें आपको क्या पूछा जाएगा, इसमें आपको जो आर्टिकल्स और आपके जो सेंटेंस है इस हिसाब से आपको पूछे जाएंगे, ठीक है। आर्टिकल, सेंटेंस, प्रीपोजिशन, इस हिसाब से आपको टेंस, इस हिसाब से आपको इन टॉपिक से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बीस क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको इन सभी टॉपिक को कवर कर लेना है, ठीक है। बीस क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। अगला है, यहाँ पे आप देख सकते हो संस्कृत। अगर आप संस्कृत लेते हो इंग्लिश के साथ, अगर आप संस्कृत लेते हो तब आपको स्वर व्यंजन, यहाँ पे आप देख सकते हो शब्द रूप आपके यहाँ पे हो गया प्रत्यय, संधि, समास, इस हिसाब से इन टॉपिक से आपको तीस तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अगर आप संस्कृत नहीं लेते हो, अगर आप हिंदी लेते हो तब आपको हिंदी के नब्बे क्वेश्चन, सॉरी तीस क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे नब्बे नंबरों के, ठीक है। तो हिंदी में आपका क्या हो जाएगा, आपका विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, शब्द शुद्धि, ठीक है, अशब्द, अशुद्ध शब्द, सब, शुद्ध शब्द का और संधि, समास, मुहावरे, कहावतें, ठीक है, लोकोक्ति, प्रत्यय, उपसर्ग, और इस हिसाब से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इन टॉपिक से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको मैं एक बार फिर से बता देता हूं कि बीस क्वेश्चन आपके अंग्रेजी के कंपलसरी है, उसके बाद आप तीस क्वेश्चन हिंदी या फिर संस्कृत के ले सकते हो। अगर आप मेरे हिसाब से आप हिंदी की तीस क्वेश्चन ले लेना, ठीक है। तो इस हिसाब से आपके नब्बे नंबरों की तो आएगी हिंदी, उसके बाद आप संस्कृत लेते हो तो नब्बे की संस्कृत, उसके बाद साठ की आपकी अंग्रेजी कंपलसरी है, ठीक है। उसके बाद टीचिंग एप्टीट्यूड यानी शिक्षण अभी क्षमता आएगी आपकी डेढ़ सौ नंबरों की, और उसके बाद यहाँ पे आपकी मेंटल एबिलिटी डेढ़ सौ की और जीके भी आपका डेढ़ सौ का आएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका कुल पेपर होगा छह सौ नंबरों का, ठीक है। छह सौ नंबरों का आपका पेपर होने वाला है और कुल दो सौ क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि किस हिसाब से आपका सिलेबस रहने वाला है, एकदम विस्तार से आपको समझा दिया है। चार टॉपिक आएंगे आपके, ठीक है। और जो शिक्षण अभिरुचि है उसमें थोड़ा सा अलग है, सभी ऑप्शन में नंबर डिवाइड किए जाते हैं। तो इस हिसाब से पूरा विस्तार से बता दिया है। एक लैंग्वेज आपको सिलेक्ट करनी है और बाकी के आपके सब्जेक्ट आपके आएंगे। तो धन्यवाद, बने रहिए चैनल के साथ, आप Study Alert के साथ बने रहिए। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि आपको कौन सी बुक लेनी चाहिए, आपको कौन सी बुक परचेज करनी चाहिए और आपकी जो कट ऑफ है Bstc की वो क्या रहने वाली है, यानी Bstc से रिलेटेड जो भी न्यूज़ होगी तो आपको Study Alert पे सबसे पहले उपलब्ध करवा दी जाएगी या फिर आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो धन्यवाद, बने रहिए चैनल के साथ, लाइक शेयर सब्सक्राइब Study Alert. धन्यवाद।